हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए इंस्टेंट झटपट bhindi masala की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी है और इजीली बन जाती है। तो उसके लिए यहाँ पर 250 ग्राम के बराबर भिंडी ली है मैंने, छोटे साइज़ की भिंडी थी और इस तरीके से इसमें जो है कट लगा दिया है। पहले हमें अच्छी तरीके से धो लेना है, एंड्स वाले पार्ट को कट कर लेना है, फिर इन्हें पोंछ कर सुखा कर जो है कट लगाना है। और अब हम इसे साइड में रखेंगे। एक बोल लेंगे जिसमें कि हमें मसाला बनाना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर दही ले रही हूँ, एकदम फ्रेश दही लेना है। तो बड़े चम्मच के नाप से लगभग चार बड़े चम्मच के बराबर हम यहाँ पर दही ले लेंगे। अब अपने हिसाब से ले सकते हैं, बस थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है, चार से पाँच चम्मच जितना ले लीजिए। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे और आप चाहें तो डायरेक्ट जो चीज़ें हैं भिंडी के ऊपर भी डाल सकते हैं। लगभग एक पिंच इतनी जो है मैंने यहाँ पे हींग डाल दी है। हींग के साथ ही यहाँ पे बेसिक मसाले जाएंगे, जिसमें कि धनिया पाउडर दो छोटे चम्मच जितना डाला है मैंने, साथ में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, गरम मसाला जाएगा लगभग तीन चौथाई छोटा चम्मच के बराबर, लाल मिर्च पाउडर भी मैंने आधा छोटा चम्मच डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। भुना जीरा पाउडर भी डाल दिया है मैंने एक छोटा चम्मच। इसके अलावा भी आप कोई मसाला डालना चाहते हैं या कश्मीरी लाल मिर्च डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। हाफ के बरा हाफ कप के बराबर जो है भुनी हुई मूंगफली का पाउडर लिया है मैंने और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो मैं नमक भूल गई थी तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया, लगभग एक छोटा चम्मच जितना। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो मूंगफली का पाउडर जो है वो मैं डायरेक्ट भिंडी के ऊपर ही डालूंगी, यदि जो बोल बड़ा होता तो मैं उसमें डाल देती। अब यहाँ पे भिंडी ले ली है, इनके ऊपर सारा जो हमारा मिक्सचर हमने रेडी किया हुआ है ये डाल देंगे और इसके साथ ही जो है हम इसमें भुनी हुई मूंगफली का पाउडर डाल देंगे। तो इसमें और एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, दही से ही ये जो है इजीली अच्छा पेस्ट बन जाएगा। पीनट का पाउडर भी डाल देंगे पूरा के पूरा और इसे भी बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो चम्मच से तो ये इजीली मिक्स नहीं होगा, आप ट्राई कर सकते हैं। चाहे तो भिंडी के जो पीसेस हैं वो थोड़े छोटे छोटे भी कर सकते हैं, मैंने बड़ा ही रखा है, इस तरीके से देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पर एक प्याज ली है मैंने मीडियम साइज़ की, स्लाइस में कट की हुई। आप चाहें तो भिंडी में ही प्याज डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। इसे मिक्स करके कवर करके लगभग 10 मिनट के लिए रख दिया है। 10 मिनट बाद गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, इसे एकदम लो पर रखेंगे। एक पैन रखा है मैंने, आप कोई भी कढ़ाई बर्तन ले लीजिए और उसमें तेल डालेंगे। लगभग एक बड़े चम्मच जितना तेल गरम कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम जीरा। तो एक छोटा चम्मच जितना जीरा डाला है। जीरा अच्छी तरीके से स्प्लटर हो जाए तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो इस प्याज को भी हमें लो मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से पकाना है, उस स्टेज तक पकाना है जब तक कि आप नॉर्मली जो सब्जियां हैं उसमें प्याज को पकाते हैं। तो मैं थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक जो है इसे पका रही हूँ। तो गैस का फ्लेम लो ही रखा है, तब तक जो भिंडी है वो भी मैरिनेट हो जाएगी, उसका भी जो है टाइम थोड़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से जब ये ब्राउन हो गई हैं, इस स्टेज पे जो मिक्सचर हमने बना करके रखा था वो पूरा के पूरा हम यहाँ पर डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो आप यहीं पर डाल सकते हैं या फिर भिंडी का जो हमने मिक्सचर रेडी किया था उसमें भी डाल सकते हैं, या मैं ऊपर से अलग से डाल रही हूँ उस तरीके से भी डाल सकते हैं, जैसा आपको सही लगे। तो यहाँ पर इसे सबसे पहले डालेंगे हम और पहले तो मिक्स कर लेंगे और साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो जिसमें दो जो है हरी मिर्चें भी मैंने ली हैं, कम तीखी वाली, साथ में पाँच से छः लहसुन थी और आधा इंच अदरक का टुकड़ा था। तीनों चीज़ों को खल्लड़ में डाल के कूट लिया है और थोड़ा सा पानी मैंने उसमें डाल करके यहाँ पर देखिए इसमें डाल दिया है, लगभग दो बड़े चम्मच जितना पानी। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके लो फ्लेम पे जो है हमें कवर करके कुक करना है। अब आप चाहें तो उसमें तेल की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इस सब्ज़ी में थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगता है, मैंने कम डाला है इसीलिए कुक होने में थोड़ा टाइम भी लगेगा और नीचे जो है ये स्टिक हो जाएगी क्योंकि भिंडी होती है थोड़ी चिपचिपी टाइप की है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। कवर करके पहले मैंने दो मिनट पकाया है, अभी इसमें कोई भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा है। धीरे धीरे जो भिंडी है वो सॉफ्ट होती जाएगी, अच्छी तरीके से कुक होती जाएगी। फिर से फैला देंगे और इसे कवर कर लेंगे। तो 12 से 15 मिनट तक कुक करना है, जब तक आपको लगे कि भिंडी जो है अच्छी तरीके से कुक हो गई है उस स्टेज तक। देखिए धीरे धीरे भिंडी हमारी जो है कुक दिखाई देने लगी है और यदि आपको ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा बहुत पानी भी इस पे जो है स्प्रिंकल कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डालना चाहते तो। बस बढ़िया तरीके से हमने भिंडी को पका लिया है। भिंडी बहुत अच्छी तरीके से पक गई है और बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। और यदि आपके पास धनिया पत्ता है तो आप धनिया पत्ता भी यहाँ पर डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। इसमें जो है आप पराठे के साथ, रोटी के साथ सर्व कीजिए, ये सभी को बहुत पसंद आएगी। लास्ट में मैंने नाइफ़ से एक बार चेक भी कर लिया है कि कोई भिंडी जो है रह तो नहीं गई है। कुछ पीसेस जो होते हैं हार्ड होते हैं, तो इस हिसाब से लगभग सारी भिंडी जो है मेरी कुक हो करके रेडी हो गई है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे और सब्ज़ी को कर लेंगे सर्व। तो यहाँ पे हमारी ये इजीली और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी भिंडी की बन करके रेडी हो गई है, जिसे कि मैंने ट्रायंगल पराठे के साथ सर्व किया था। आप भी ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching this video.